राखी से पहले इन राशी वालों के लिए होने वाला है कुछ अलग। 18 अगस्त 2024 को शनी का नक्षत्र परिवर्तन आपके जीवन में नई चनौतियों का संकेत दे रहा है। जयोतिश शास्त्र के अनुसार, जब भी कोई ग्रह अपनी स्थिती बदलता है, तो उसका प्रभाव हर राशी पर पड़ता है। इस बार रक्षा बंधन के पहले शनी नक्षत्र का परिवर्तन कुम्ब राशी में हो रहा है, जो कई राशियों के जीवन में उथल पुथल मचाने वाला है। देवघर के ज्योतिशाचार्य पंडित नंकिशोर मुदगल के अनुसार, शनी का यह परिवर्तन कर्क, व्रुष्चिक और मीन राशी के जातकों के लिए विशेश रूप से चुनौती पूर्ण साबित हो सकता है। शनी की वक्री चाल से ये तीन राशिया सावधान रहें, क्योंकि शनी की द्रिष्टी आपके जीवन में समस्याओं और कठिनाईयों का संकेत दे रही है। वक्री अवस्था में ही ये नक्षत्र परिवर्टन करने जा रहे हैं, 18 अगस्त को सनी कुरुवागर पदनक्त में प्रवेश करेंगे। तो नक्षत्र परिवर्टन करने से सनी की द्रिष्टी जो है वह तीन राश्वी वालों के उपर खुराब होने जाता है। करक राशी, शनी का नक्षत्र परिवर्तन करक राशी वालों के लिए आर्थिक संकट का कारण बन सकता है, आपके घर में कला और मानसिक तनाव बढ़ सकता है, करियर में भी समस्याएं उभर सकती हैं और रिष्टों में खटास आने की संभावना है, इस समय आपको अपने बचने की सला दी जाती है, अन्यथा कानूनी मामलों में फन सकते हैं, पैत्रिक संपत्ती को लेकर भी विवाद संभव है, मीन राशी वालों के लिए यह समय व्यापार में नुकसान का संकेत दे रहा है, कोई भी नया काम शुरू करने से पहले सावधानी बढ़ते, हाई में भी कठिनायां आ सकती है, टीन राशी वालों के ओ सिल गठारा, का समय आ रहा है, टीन राशी वाले हैं, करक, ब्रिस्चिक और इमीन ये तीन रासिवावां के उपर सनी की कुदिश्टी हो जाएगी उनका आर्थिक घाटा हो सकता है व्यापार मेहानी हो सकती है सारणी कस्ट हो सकता है और मन असांत रहेगा परिवार में कलह की भी नौबत आएगी उपाए शनी के दुष प्रभाव से बचने के लिए सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का जलाभिशेग अवश्य करें इसके साथ ही हनुमान जी की पूजा करें क्योंकि शनी के कश्टों से मुक्ती दिलाने में हनुमान जी की विशेश भूमिका होती है तो इससे बचने के लिए हनवान जी की आरादना अवस्य करें ये तीन रास्य वाले इसे इस रूप से धान रखें कि सनी की जो कुल्डिरिस्टी पड़ रही है इससे बचने के लिए सावन माह में ही 18 तारिक से वक्ति अवस्ता में 27 नक्षत पर जा रहे हैं तो 19 तारिक सावन पुर्णि मा के दिन ज़दी हो सके तो सीब जी का जला भिशेख निस्चित रूप से करें क्योंकि सनी महराज के गुरू जो हैं वह संकर भगवान है जदी आप 18 तारिक वक्ति होंगे और 19 तारिक पुर्णि मा को यह समय कठिन हो सकता है लेकिन उचित उपायों के साथ इन समस्याओं का सामना किया जा सकता है शनी का नक्षत्र परिवर्तन आपके जीवन में चुनौतिया लेकर आ सकता है लेकिन धहर्य और समझदारी से आप इस समय को भी सफलता में बदल सकते हैं लोकल 18 के लिए देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट